Hello student, exercise 7B का क्वेश्चन नंबर है 17। इसमें देखिए the sum of five hundred, जो फाइव हंड्रेड रुपीज़ हैं उनके जो नोट्स हैं वो फाइव रुपीज़ और टेन रुपीज़ के हैं और total number of the notes इसमें गिवन है नाइन्टी। ऐसे समझ सकते हैं पाँच रुपए के और दस रुपए के जो टोटल मिला के अमाउंट बनता है वो फाइव हंड्रेड बनता है और टोटल इनके जो नंबर हैं वो नाइन्टी हैं। तो हमें जो हमें जो फाइंड करना है कि फाइव रुपीज़ के कितने नोट होंगे और टेन रुपीज़ के कितने। तो ये देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि हम मानेंगे कि let the five rupees note हैं हमारे वो हैं एक्स, है ना। तो इसमें देखिए let the number of five rupees notes X, है ना, और टोटल जो नोट्स के नंबर है वो नाइन्टी दे रखे हैं और पाँच और जो फाइव रुपीज़ के नोट्स हैं वो एक्स हैं। तो अब फाइव रुपीज़ के एक्स हो जाते हैं तो जो <clears throat> टेन रुपीज़ के कितने होंगे, तो नाइन्टी में से अगर हम एक्स माइनस कर दें तो जो नंबर ऑफ द नोट्स होंगे वो टेन रुपीज़ के आ जाएँगे। अब देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इन्होंने कहा कि फाइव रुपीज़ के एक्स नोट हैं, तो देखिए फाइव इंटू, तो टोटल नोट्स कितने हो गए फाइव इंटू एक्स, और <clears throat> जो टेन रुपीज़ के हैं वो नाइन्टी माइनस एक्स हैं, है ना। तो टेन रुपीज़ के टोटल नोट्स कितने हो जाएंगे nine, ninety minus X into ten, और टोटल जो अमाउंट है इन सबको जोड़ के जो अमाउंट बनता है वो कितना है फाइव हंड्रेड, तो ये कितना हो गया फाइव हंड्रेड। इस तरह से ये क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। अब देखिए फाइव का मल्टीप्लाई एक्स से होगा तो फाइव एक्स हो गया, टेन का होगा नाइन्टी से तो नाइन हंड्रेड और ये माइनस टेन एक्स। सॉल्व किया, देखिए इसमें देखिए फाइव एक्स और माइनस टेन एक्स, तो कितना बचा माइनस का फाइव एक्स, और ये इधर जाएगा five hundred minus nine hundred होगा तो माइनस का फोर हंड्रेड आ जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा और एक्स is equal to आपका आ जाएगा एट्टी। यानी एट्टी का मतलब हो गया कि जो फाइव रुपीज़ के जो नोट थे वो कितने हो गए एट्टी। अब टेन रुपीज़ के हमें नोट निकालने हैं तो टोटल नोट हमारे पास कितने थे नाइन्टी थे, तो नाइन्टी में से अगर हम एट्टी माइनस करेंगे तो टेन रुपीज़ के जो नोट्स के नंबर होंगे वो कितने आ जाएंगे टेन। अब आप इसको चाहो तो वेरीफाई कर लीजिए, पाँच रुपए के कितने नोट्स थे, नोट निकले एट्टी, तो एट्टी इंटू फाइव हो गया, कितना हो गया ये हो गया आपका, अ, फोर हंड्रेड। और टेन रुपीज़ के कितने नोट हैं आपके टेन, तो देखिए टेन इंटू टेन कितना हुआ हंड्रेड, तो देखिए टोटल अमाउंट हमारे पास कितना था फाइव हंड्रेड, तो आप देखेंगे कि हमारे पास फाइव हंड्रेड रुपीज़ हो जाते हैं। तो इस तरह से ये क्वेश्चन नंबर आप सिक्सटीन करेंगे और इसको आप फुल वीडियोस को ध्यान से देखेंगे, अदरवाइज आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन, जो भी क्वेश्चन हम आपको करा रहे हैं उन्हीं क्वेश्चंस को आपको अब करने हैं। ओके, तो क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए, Raju is nineteen year younger है ना देन हिज कजिन, और after five year their age will be, दो उनका रेशियोस है, दोनों की एज का रेशियोस है वो कितना है two ratio three, find their present age. तो इसकी हमें जो प्रेजेंट एज फाइंड करना है। राजू है जो अपने भाई से कितना छोटा है, कजिन ब्रदर से कितना छोटा है, नाइनटीन ईयर छोटा है, तो और आप पाँच साल के बाद उनके जो रेशियोस हैं टू रेशियो थ्री हो जाते हैं, तो हमें उनकी प्रेजेंट एज फाइंड करनी। तो देखिए हम कहेंगे present age of Raju cousins, जो राजू का भाई है उसकी जो प्रेजेंट एज हो गई एक्स ईयर। तो अब आप देखिए राजू की एज क्या हो जाएगी, उससे छोटा, तो यानी कि उसमें से हम नाइनटीन ईयर कम किया तो एक्स माइनस नाइनटीन ईयर हो गई। आफ्टर फाइव ईयर, पाँच साल के बाद दोनों की एज इंक्रीज होगी, तो जो उसकी राजू के कजिन्स की एज एक्स ईयर थी तो पाँच साल के बाद कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी एक्स, आप देखा x plus, x plus five year हो जाएगी। और जो रा, राजू की एज होगी है ना, जो राजू की एज होगी वो हो जाएगी, पहले कितनी थी present age x minus nineteen थी, पाँच साल बाद, पाँच साल बाद यानी पाँच साल आगे की बात हो रही है, पाँच साल आगे, पाँच साल आगे इसकी भी बढ़ेगी, तो उसमें से देखिए एक्स माइनस नाइनटीन और प्लस फाइव, तो एक्स माइनस फोर्टीन ईयर हो जाएगी। अब देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस इन्होंने कह रखा है कि दोनों की जो पाँच साल के बाद एज का जो रेशियो है वो टू रेशियो थ्री है। तो देखिए उसके आपने देखा कि उसके राजू और उसके कजिन के, तो राजू की प्रेजेंट एज कितनी थी, वो राजू की जो पाँच साल के बाद एज कितनी निकल के आई एक्स माइनस फोर्टीन, और जो उसकी है ना और उसके कजिन की जो एज है वो कितनी एक्स प्लस फाइव, तो इनका रेशियो क्या है टू रेशियो, आपने ये फाइव ही है यहाँ पे टू रेशियो थ्री, तो इसको आपने रेशियोस में लिखा तो एक्स माइनस फोर्टीन और x plus upon x plus five is equal to two upon three, cross multiply किया तो थ्री इस तरफ इससे मल्टीप्लाई होगा और टू का मल्टीप्लाई इससे होगा। इस तरह से three x minus forty two और ये टू एक्स प्लस टेन हो गया, इनको सॉल्व किया तो ये आ गया आपका फिफ्टी टू। तो जो एक्स is equal to आ गया फिफ्टी टू, यानी उसके कजिन की जो एज आ गई फिफ्टी टू, और उससे नाइनटीन ईयर छोटा राजू है तो उसमें से है ना नाइनटीन कम कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा राजू की एज थर्टी थ्री ईयर। इस तरह से ये क्वेश्चन नंबर हो गया आपका एटीन। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आपका नाइनटीन, तो देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, इसको समझने की कोशिश करिए। नाइनटीन तो आप लोग नाइनटीन को छोड़िए, अब आप लोग नाइनटीन नहीं करेंगे, ट्वेंटी नहीं करेंगे, ट्वेंटी वन नहीं करेंगे, ट्वेंटी टू नहीं करेंगे, आप करेंगे जो क्वेश्चन है वो आपका ट्वेंटी थ्री। तो देखिए twenty three, question number twenty three, in examination the student required forty percent of the total marks to pass.
जितने मार्क्स का पेपर होता उस, उसमें से उसे फोर्टी परसेंट चाहिए पास होने के लिए। राजू गेट्स, राजू, रूपा, सॉरी, रूपा को जो मार्क्स मिले वो वन एट्टी फाइव मार्क्स मिलते हैं, लेकिन वो फिफ्टीन मार्क्स से फेल हो जाती है। तो उसके जो टोटल पेपर था, यानी कि टोटल कितने नंबर का पेपर हुआ था, यानी कि टोटल जो मार्क्स थे वो कितने नंबर का था, यानी कि जो टोटल पेपर के मार्क्स थे वो कितने का था। तो अब आप देखिए रिक्वायरमेंट कितनी होती है पासिंग मार्क्स की, फोर्टी परसेंट। तो देखिए हम कहेंगे, हम यहाँ पे मान लेंगे let the total marks, जो पेपर के टोटल मार्क्स थे वो कितने थे, एक्स। तो एक्स का फोर्टी परसेंट निकालेंगे तो वो हमारे क्या होंगे, पासिंग मार्क्स होंगे, है ना। तो पासिंग मार्क्स हमने निकाल दिए। अब उसके बाद हम रूपा के मार्क्स निकालेंगे। रूपा के जो पासिंग मार्क्स क्या होंगे, अगर रूपा को 185 मिलने के बाद वो 15 नंबर से फेल हो जाती है, इसका मतलब अगर हम इसमें 15 और जोड़ दें, यानी कि अगर उसे 200 मार्क्स मिले होते तो वो पास हो जाती है। तो 200 मार्क्स क्या होते, पासिंग मार्क्स होते। पासिंग मार्क्स अगर हम इसमें फ्रैक्शन में देखें तो कितने थे, ये थे 40 परसेंट, या परसेंटेज में देखें तो 40 परसेंट थे, है ना। ये 40 परसेंट किसके बराबर होगा, 200 के बराबर। इस तरह से हम टोटल मार्क्स फाइंड कर सकते। तो देखिए क्वेश्चन नंबर है आपका 23। इन एग्जामिनेशन आपने देखा टोटल मार्क्स है हमारा एक्स नंबर का टोटल पेपर है और पासिंग मार्क्स क्या हो जाएगा, 40 परसेंट ऑफ एक्स, है ना। तो इसका 40 परसेंट निकाला तो देखिए 40 अपॉन हंड्रेड इंटू एक्स यानी कि टू अपॉन फाइव एक्स हो गया। और इसके बाद number of the marks get by the Rupa, Rupa को कितने मार्क्स मिले हैं, वन एट्टी फाइव, और वो फेल कितने मार्क्स से हुई थी, 15 मार्क्स से। तो उसके पासिंग मार्क्स क्या हो जाएंगे, अगर 15 उसे और मिल जाते तो पास हो जाते, इसका मतलब उसके जो पासिंग मार्क्स होंगे 15 प्लस हो जाएंगे 185 में, तो 200 पासिंग मार्क्स हो गए। और इधर क्या था पासिंग मार्क्स का, उन्होंने क्या रखा था परसेंटेज में, 40 परसेंट चाहिए थे टोटल के, टोटल कितने हैं, एक्स हैं, तो वो हमने निकाल दिया था ये। इसमें देखिए ये दोनों ही पासिंग मार्क्स हैं तो दोनों ही बराबर होंगे, तो हमने इसको इसके इक्वल लिख दिया, तो एक्स is equal to हमारा आ गया 500 मार्क्स का पेपर था, उसमें पासिंग मार्क्स यानी कि जो 40 परसेंट बनते हैं वो कितने हैं, 200। तो अब आप देखिए टोटल आपका पासिंग मार्क्स ही फाइंड करने तो, तो ये आपका हो गया 500, है ना। अब देखिए अब इसमें क्वेश्चन नंबर है 23 के बाद हम लोग करेंगे 25 और उसके बाद ये एक्सरसाइज फिनिश हो जाएगी। तो देखिए the total cost of three table and two chair, देखिए थ्री टेबल और दो चेयर की जो कॉस्ट है वन एट फाइव जीरो है, दोनों को मिला के थ्री टेबल और टू चेयर। और द कॉस्ट ऑफ है ना rupees seventy five more than chair, table की जो कॉस्ट है वो कितनी है, चेयर से सेवेंटी फाइव रुपीज़ ज़्यादा है, तो हमें दोनों की कॉस्ट प्राइस फाइंड करनी है, कॉस्ट कितनी होगी। तो आप देखिए तीन टेबल और दो चेयर मिला के हमें one thousand eight hundred fifty rupees देने पड़ती है। और <clears throat> और एक टेबल को ख़रीदने के लिए चेयर की cost plus seventy five rupees अधिक देने पड़ते हैं। तो आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले आप क्या करेंगे, चेयर की कॉस्ट फाइंड मान लेंगे। चेयर की कॉस्ट मान लिया मैंने एक्स रुपीज़ है, तो टेबल की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, x plus seventy five. Okay, तो और इस कंडीशन में जैसे ये दिया उसी में इसको हम पुट कर देंगे तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखिए हमने लिखा जो गिवन था उसको लिखा, आपने देखा ये लिखा है cost of three table plus two chair कितनी है, one thousand eight hundred fifty rupees. और कॉस्ट ऑफ टेबल, एक कॉस्ट टेबल की कॉस्ट क्या हो गई, जो चेयर की कॉस्ट है उससे सेवेंटी फाइव रुपीज़, तो seventy five plus cost of chair, तो चेयर की कॉस्ट हमने मान ली एक्स रुपीज़, तो ये क्या हो गई table cost seventy five plus x. अब देखिए थ्री टेबल, एक टेबल की कॉस्ट कितनी है सेवेंटी फाइव प्लस एक्स, तो three into seventy five plus x हो गया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। और उसके बाद प्लस टू चेयर, चेयर की कॉस्ट कितनी मानी एक्स रुपीज़, और टू इंटू एक्स, और टोटल हमें कितने रुपए पेमेंट करना पड़ता है उसको one thousand eight hundred fifty, ये लिख दिया। सॉल्व किया, थ्री का सेवेंटी फाइव से मल्टीप्लाई किया तो टू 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 फाइव आ गया, और उसके बाद थ्री एक्स आ गया, ये देखिए थ्री एक्स आ गया, उसके बाद टू एक्स, इनको प्लस किया तो ये आ गया five x, five x is equal to आपने देखा <clears throat> ये आपका माइनस करेंगे तो वन सिक्स टू फाइव आ जाएगा, x is equal to three hundred twenty five हो गया, है ना। अब ये किसकी कॉस्ट है, ये कॉस्ट है चेयर की, और अगर हमें टेबल की कॉस्ट निकालनी तो इसी में सेवेंटी फाइव प्लस कर देंगे तो फोर हंड्रेड हमारी क्या आ जाएगी, टेबल कॉस्ट हो जाएगी। इस तरह से ये एक्सरसाइज आपकी ख़त्म होती है। अब आप लोग एम सी क्यूब्स को सॉल्व करेंगे और सभी एम सी क्यूब्स को, सभी चैप्टर्स के एम सी क्यूब को ध्यान से सॉल्व करेंगे और आपके बहुत सारे एम सी क्यूब्स इस बार पेपर में आने वाले हैं। ओके।